Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. Allahabad high court RO ARO 2021 के लिए english की क्लास में जो हम idiom phrases कर रहे हैं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण idiom phrases हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास, जो कि आपके RO ARO exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो पहला यहाँ पर दिया गया है an eye wash. An eye wash का मतलब होता है दिखावा या धोखा, डिसीट। तो आई वॉश कर देना तो क्या मतलब हुआ, दिखावा या फिर धोखा देना। अगला है bird of a feather. Birds of a feather का मतलब होता है एक जैसे व्यक्ति। मतलब आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि जिन पक्षियों के पंख एक जैसे दिखेंगे तो वो क्या होंगे, एक ही जैसे व्यक्ति होंगे, ठीक है। तो प्यूपिल ऑफ सेम प्रोफेशन, तो क्या हुआ, एक जैसे व्यक्ति, एक ही प्रोफेशन में हो या एक जैसे हो, तो birds of a feather. Chips of a same block, मतलब एक ही थाली के चट्टे बट्टे, persons of the same nature, एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, मतलब क्या है, chips of the same block, एक ही ब्लॉक के ये क्या हैं, चिप्स हैं। इसका मतलब एक ही थाली के हैं, एक जैसे ही हैं, एक जैसे ही इनके कारनामे हैं। अगला फ्रॉम हैंड टू माउथ, हाथ से लेकर मुंह तक, इसका मतलब हुआ कठिनता से निर्वहन करना, मतलब ज़िंदगी बहुत क्या कर चल रही है, कठिनाई से चल रही है। Spend all money and have no savings, सारा पैसा खर्च कर दिया है, अब कोई भी सेविंग नहीं बची है, तो अब कैसा चल रहा है जीवन, फ्रॉम हैंड टू माउथ, हाथ से लेकर मुंह तक चल रहा है, बस इतना ही जीवन बचा हुआ है, ठीक। चलिए अगला है ऑफ हैंड। ऑफ हैंड का मतलब होता है बिना तैयारी के, तो कैजुअल एंड इररिस्पॉन्सिबल, बिना तैयारी के कहीं भी कुछ भी करना, तो क्या हुआ, ऑफ हैंड। अगला है play one's ace. Play one's ace का मतलब होता है सबसे शक्तिदार, सबसे शक्तिशाली दाव खेलना, to do something clever and unexpected, मतलब जिसकी किसी ने उम्मीद ना की हो वैसा कर देना। मतलब सब सोच रहे हैं अब तो आप हारने ही वाले हैं, लेकिन अब आपने अपना जो तुरुप का इक्का है वो निकाला, तो इसका मतलब होता है play one's, play one's ace, अपना तुरुप का इक्का निकाल देना, मतलब कि सबसे शक्तिशाली दांव चल देना। अगला है the gift of the gab. Gift of the gab का मतलब होता है अच्छा बोल लेने की योग्यता। आपकी जो बोलने की शैली है वो बहुत अच्छी है, जिससे लोग अट्रैक्ट हो जाते हैं, आपकी बातों को सुनते हैं, समझते हैं, तो इसे क्या बोलते हैं, the gift of the gab, मतलब an ability to speak easily and confidently. चलिए अगला है to eat humble pie. To eat humble pie का मतलब है क्षमा मांगना, टू अपोलोजाइज, ठीक है। अगला है to fall to the ground. Fall to the ground का मतलब टू फेल या असफल हो जाना। ग्राउंड में गिर जाएंगे आप तो क्या होंगे, असफल हो जाएंगे, ठीक। चलिए अगला है to feel sure. To feel sure का मतलब पूर्ण विश्वास होना, टू बी कॉन्फिडेंट। आप फील श्योर हैं, आप कैसा फील कर रहे हैं, श्योर फील कर रहे हैं, मतलब कि इस बार आपका सिलेक्शन हो जाएगा, तो आप कैसे हैं, पूर्ण विश्वास में हैं आप। चलिए अगला है to give ear to. Give ear to का मतलब है लिसन या फिर सुनना। आप कहीं कान लगा के सुनते हैं तो अपने कान फिर क्या कर देते हैं, वहीं दे देते हैं। तो गिव मतलब दे देते हैं, ईयर तो गिव ईयर टू मतलब लिसन, सुनना। ठीक, अगला है टू मेक हेड और टेल, इसका मतलब है समझना, to understand. To make, make head और टेल का मतलब क्या हुआ, अंडरस्टैंड। अगला है to find fault with. To find fault with मतलब है दोष निकालना, फॉल्ट निकालना। सीधा सीधा इससे समझ ही रहे होंगे आप, टू फाइंड फॉल्ट विथ। तो to hunt for criticism in anything, किसी भी चीज़ में क्या ढूंढना, क्रिटिसिज्म के लिए कुछ भी ढूंढना। ठीक, चलिए अगला है to go grey. To go grey मतलब बूढ़ा हो जाना, ग्रे हो जाना, इसका मतलब हुआ बूढ़े हो गए आप। जवान होंगे तो कैसे होंगे, एकदम हरे भरे होंगे, और अब ग्रो, ग्रे हो रहे हैं तो कैसे हो रहे हैं, बूढ़े हो जा रहे हैं। ठीक, चलिए अगला है to take to one's heels. To take to one's heels का मतलब है रन अवे या फिर भाग जाना। टेक टू वंस हील्स, अपनी हील्स उठा लेना। हील्स वैसे तो क्या है, महिलाएं पहनती हैं, पहनती हैं, लेकिन अपनी हील उठाना और हील उठा के क्या करते हैं, भागना शुरू करेंगे। ठीक, चलिए अगला है to gain ground. Ground gain कर लेना, इसका मतलब कदम जमा लेना। टू मेक अ प्रोग्रेस, आप क्या है, बिल्कुल जिस फील्ड में गए हैं वहाँ प्रोग्रेस कर रहे हैं, इसका मतलब आपने उस फील्ड में सक्सेस पा ली है और अपने कदम जमा लिए हैं। ठीक, चलिए अगला है to go hard. Go hard का मतलब है टू बी क्रूएल या फिर बिल्कुल से निर्दयी हो जाना, गो हार्ड। ठीक, चलिए अगला है विथ फ्लाइंग कलर्स, उड़ते हुए रंगों के साथ, इसका मतलब है सफलतापूर्वक, विथ ग्रेट सक्सेस। आप जब सिलेक्शन पा लेंगे तो फिर आप ढेर सारे काम ऐसे करेंगे, कैसे करेंगे, फ्लाइंग कलर्स, मतलब पूरी सफलता तो आपको मिली गई है और फिर जो भी काम करेंगे सफलतापूर्वक करेंगे, जो भी होगा अच्छा होगा। तो विथ फ्लाइंग कलर्स मतलब सफलतापूर्वक, विथ ग्रेट सक्सेस। अगला है टू कीप अप अपीयरेंस, ठीक है, अपीयरेंस, इसका मतलब है टू मेंटेन आउटवर्ड शो, विषम परिस्थिति में भी बाहरी दिखावा बनाए रखना, टू कीप अप अपीयरेंस। ठीक है, चलिए अगला है to rest on your laurels. To rest on your laurels मतलब है अपनी सफलता से संतुष्ट होना। आपका जब सिलेक्शन हो जाएगा इलाहाबाद हाई कोर्ट में तो आप क्या होंगे, be satisfied with the success you have already gained. जो आपने सफलता पाई है उससे आप क्या होंगे, संतुष्ट हो जाएंगे। चलिए अगला है to take the cake off और बिस्किट। बिस्किट ले लेना या फिर केक लेना, इसका मतलब है सबसे पहले करने की उत्सुकता दिखाना। To be impatient to do और स्टार्ट डूइंग समथिंग। मान लीजिए आपके सामने नाश्ता आता है या छोटे बच्चों को देखते हैं तो वो क्या होते हैं, सबसे पहले कहीं बिस्किट उठाएंगे, कहीं कुछ उठाएंगे, तो क्या करते हैं, पहले केक उठाना या बिस्किट उठाना, मतलब सबसे पहले करने की उत्सुकता दिखाना।
अगला है to make fun of somebody. Make fun of somebody का मतलब है किसी का मजाक उड़ाना। टू मेक अनकाइंड रिमार्क्स, उसके प्रति क्या है, अनकाइंड रिमार्क्स देना उस। अगला है to rule the roost. To rule the roost का मतलब है मुखिया होना। To be the most powerful person in a group, किसी ग्रुप में या फैमिली में या कहीं पर भी आप जो है मुखिया हैं, मेन है, तो क्या है, रूल द रूस्ट। बाकी सबको क्या कर रहे हैं, रूल कर रहे हैं। अगला है टू टेक एम्ब्रेज। तो टू टेक एम्ब्रेज का मतलब क्या है, to become upset and angry, बहुत गुस्सा हो जाना या बुरा मान जाना, ठीक, टू टेक एम्ब्रेज। अगला है to pull your socks up, अपने जो सॉक्स हैं उनको पुल अप कर लेना, इसका मतलब अपने बर्ताव में सुधार लाना, सही करना। To make an effort to improve your work और बिहेवियर, अपने बिहेवियर में या काम में क्या करना, सुधार लाना, इसका मतलब है to pull your socks up. Next है to take a leaf out of somebody's book. तो to take a leaf out of somebody's book का मतलब है किसी के काम के तरीके को अपनाना, किसी दूसरे के बुक की जो लीफ है, पत्तियाँ हैं, कहें कुछ भी कहिए, वो आप स्वीकार कर लें, मतलब कि एक्सेप्ट कर लें या फिर उनको देख के कॉपी कर लें, तो दूसरे के काम को आप भी अपने उसी तरीके से करना चालू कर दें। To follow somebody's example because you admire them. अगला है to wash one's hands off, इसका मतलब है किसी की जिम्मेदारी लेने से मना कर देना। To refuse to be responsible for someone. To wash one's hands off, अपने हाथ धो लेना, मतलब कि सामने वाले ने अगर ऐसा बोला तो अपने हाथ खड़े कर दिए या हाथ धो लिए, ठीक। चलिए अगला है a rap on the knuckles, तो इसका मतलब है टू रिबक, किसी को डांट फटकार लगाना। Next give a wide berth, तो गिव अ वाइड बर्थ का मतलब है किसी से दूर रहना, अवॉइड मीटिंग समबडी, ठीक। Next all in all, all in all का मतलब, ऑल मतलब जानते हैं आप सभी होता है, तो ऑल इन ऑल का मतलब होता है सब कुछ मिलाकर, सब मिलाकर, मिलाकर, taking everything into consideration. Next in the twinkling of an eye, मतलब ट्विंकल करते ना, पलक झपकते ही, ठीक है, तो वेरी रैपिडली, बहुत ही तेज़ी से कोई चीज़ हो जाए, मतलब पलक झपकते ही हो जाए। Next at an arm's length, arm's length की दूरी बनाए रखें, मतलब अवॉइड, क्या अवॉइड करें, कुछ दूर, कुछ दूरी बनाए रखना, ठीक है। आपने सुना भी होगा पिछले दिनों में, दो गज दूरी मास्क जरूरी, तो एक हाथ की दूरी बना के रखें, ठीक। चलिए अगला है इट्स नो पिकनिक, ये कोई पिकनिक नहीं है, मतलब कि सरल कार्य ना होना, नॉट एन इजी जॉब। जो आप तैयारी कर रहे हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट एग्जाम और इसको क्रैक करना, ये कोई पिकनिक नहीं है, it is not a picnic, समझ गए होंगे आप। तो ये क्या है, पिकनिक नहीं है, मतलब सरल कार्य नहीं है 160 और 170 नंबर लाना। चलिए अगला है to be down in the mouth, मतलब कि हताश होना, unhappy and depressed, to be down in the mouth, ठीक है।
अगला है to clinch the issue. Issue को क्या कर लेना, क्लिंच कर लेना। इसका मतलब है to decide the matter finally, matter को डिसाइड कर लेना, निश्चित कर लेना। तो जो भी इशू थे आपके उन सबको क्या कर लिया है, बिल्कुल आपने सही कर लिया, क्लिंच कर लिया, जीत लिया। इसका मतलब to decide the matter finally. Next, to keep somebody at bay, मतलब कि किसी को बहुत करीब आने से रोकना। To prevent someone from coming too near. To keep somebody at bay, उसको कहाँ रखना, बे में, मतलब कि बंगाल की खाड़ी में रखिए, दूर रखिए, पास मत आने दीजिए। ठीक है, तो समझ गए होंगे आप लोग। तो ये थे आज के idiom and phrases. मिलते हैं कल नई क्लास के साथ, और अगर आपकी कोई क्वेरी है, कोई सजेशन है, तो कमेंट सेक्शन के माध्यम से आप बता सकते हैं। Thank you.